इस वीडियो क्लास में आप सुमों का स्वागत है जब टाइम और वर्क का चैप्टर सुरू हुआ था उसी समय में ने कहा था कि टाइम और वर्क और पाइप्स और शिस्टर ये मिलते जुलते एक दूसरे के पूरक चैप्टर्स है जब आप टाइम और वर्क को पढ़ेंगे ठीक से समझ में आ जाएगा तो पाइप्स और सिस्टर भी समझ लीजिए कि 60-70% आपने पढ़ लिया यही कारण है कि मैंने टाइम और पहले सुरू किया और एक लबे समय के बाद जब उसमें काफे कुछ क्लासिस हो गए तब पाइप्स और सिस्टर आज शुरू कर रहा हूं हम लोग दोनों चाफ्टर को पहले दिखाएंगे कि यह कैसे जुड़ा है और उससे भी पहले यह बेसिक बात कहना चाहेंगे कि टाइम और वर्क में दरसल होता क्या था हमने तीन फॉर्मूले की चर्चर की थी और जहां तक वे फॉर्मूले लागू होते हैं वहीं तक उनकी प्रासंगिक्ता है रिलेविंसी है मैं उनकी याद दिलाता हूँ आपको इफ ए कन डुए वर्क इन एक्स देज और बी एलोन कन डुए वर्क इन य देज देन बोथ तोगेदर गन फिनिस्ट वर्क इन एक्स वाई बाइक्स प्लस वाई डेज ये टाइमन वर्क में मैं बात कर चुका हूँ ए अगर किसी काम को एक्स डेज में करें बी किसी काम को वाई डेज में करें तो दोनों मिलकर उस काम को एक्स वाई वाई एक्स प्लस वाई डेज में कर सकता है अगर A, B, C, individually किसी काम को X, Y, Z, Dage में करता हो respectively तो तीनों मिलकर के उस काम को 1 by 1 by X plus 1 by Y plus 1 by Z यानि कि solve करें तो इतने Dage में कर सकता है और third, कि A और B मिलकर किसी काम को X Dage में करें B अकेला Y Dage में कर सकता हो तो A अकेला उस काम को कितने दिन में करेगा X, Y, Y, Y minus X इसको देख लिजे यह आपने Time and Work में कहा था यह आपको पता होना चाहिए, समझ में आना चाहिए जिनको दिक्कत हो वो Time and Work का जो Initial episodes हैं उन्हें देख ले आज मैं वहाँ से आगे बढ़ूँगा Pipes and Sister है तो Time and Work जैसा ही लेकिन जब अलग चेप्टर होता है तो उसे एक विसिस्टता देने के लिए Uniqueness देने के लिए कुछ टाम्स डाल दे जाते हैं आईए उन टाम्स को देख लेते हैं क्या है बस वो नाम है और कुछ नहीं है एक टैंक है उसमें pipes लगे हुए है लगे हुए हैं जो पानी डालते हैं फिल करते हैं वाटल फिल करते हैं तो उनका नाम हो गया फिल पाईप भरने वाला पानी भरने वाला डालने वाला पाईप थोड़ा और बढ़िया नाम inlet इंपाईप थीक है और pipes ऐसे हो जो पानी निकालते हैं तो उनका नाम आउटलेट नाम है और कुछ नहीं है नाम से क्या होता है नाम है आउटलेट इंपटी पाइप वेस्ट पाइप भी बोलते हैं इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि अगर एक पाइप फाइव आउस में किसी टैंक को फिल कर सकता है तो वही पाइप भरे भी टंकी को फाइव आउस में खारी कर सकता है वो fill pipe है, inlet है या outlet है, यह दिखाने के लिए sign दे देते हैं, अगर minus 5 hours लिख देंगे, that means वो outlet है, और plus 5 hours लिख देंगे, that means कि वो inlet है, यह sign inlet और outlet को बताने के लिए है, यह समझ में आ रहा है, आइए compare करते हैं, है, यह समझ under 1 ल समझ में ऑनन अ अ आ, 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 आ and an inlet can fill a tank alone in X OS, N, आ, 말ा, आ, can do the same work in y-hours. If both the pipes are opened simultaneously, if both the men start working together, in how many hours the work will be completed? In how many hours the tank will be filled? 100% same है. क्या बोलेगे? xy by x plus y-hours. 3 inlets are there attached to a tank. Okay. 3 mains start working together and 3 pipes inlets open simultaneously. In what time the tank will be filled? In what time the work will be completed? If one pipe in x-hours, another in y-hours, third in z-hours, xyz by xyz by xyz by xy plus yz plus zx. पर यह मुझे पसंद नहीं है. 1 by 1 by x plus 1 by y plus 1 by z यह मुझे पसंद है. क्योंकि operate करने में सुविदा होती है. हम आसानी से LCM ले सकते हैं और solve कर सकते हैं. और x into y बड़ा number हो सकता है. उसको solve करने में दिक्कत हो सकती है. similarity है ना? 100%. और third case. A and B can do a work in x-hours. B alone in y-hours. थोड़ा B alone in y-hours. A alone what? Remaining part xy by y-hours. An inlet can fill a tank in x-hours. Outlet can make it impity in y-hours. So this part is filled. The tank will be filled in harmony-hours. xy by y-hours. एक inlet हो दूसरा outlet हो xy by y-hours. चाहे tanky भरेगी या खाली होगी xy by y-hours. कैसे पता चलेगा? magnitude वही रहेगा. अगर इसको solve किए 6 आया तो 6 आउस ही रहेगा. अगर inlet का rate जादा है outlet से तो tanky भरेगी. और जोदि outlet का rate inlet से जादा है तो भरी tanky खाली होगी. यहां तक 100% similarity है. तो हम क्यों पहले दूसरे question में पहले बात कर लेता है फिर आगे बढ़ेंगे. जहां से changes सुरू होगे वहां से उस change पर भी बात करेंगे. जहां में change करना पड़ेगा. सुविधा के लिए आई. इसे में मिटा देता है. First question दिखिए. Two pipes A and B can fill a tank in 36 hours and 45 hours respectively. If both the pipes are open simultaneously, how much time will be taken to fill the tank? xy by y minus x. xy by y minus x. 81 लिगें कि नहीं? xy by y minus x. 36 hours and 45 hours. 9 से 4 ताइम्स, 9 से 5 ताइम्स, 20 hours answer. नहीं समझें. एक 36 में, दूसरा 45 में, both together x into y by x plus y. एक 9 से 9 ताइम्स, 4 ताइम्स, एक 9 से 5 ताइम्स, 20 hours answer. समझें में आया. Second question दिखिए. A pipe can fill a tank in 10 hours and another pipe can make it empty in 12 hours. If both the pipes are opened simultaneously, find the time in which the tank is filled. एक fill करते हैं, दूसरा empty बनाता है. xy by y minus x. xy by y minus x, y minus x, 60 hours, answer. आवर्स है तो आवस, मिनिट है तो मिनिट, ऐसे ऐसे. xy by y minus x. एक क्या लिखे थे? xy by x plus y. यह ठीक ठीक लागू होता है. और ऐसे formula तिनका इस्तेमाल करना सुविदा जनक होता है. हम जरूर लेते हैं. लेकिन यह याद रहे. पूरे mathematics में 30-35 से ज़्यादा formula नहीं होना चाहिए. formula का जो महत्त है उसे हम स्विकार करते हैं. लेकिन हर बात में formula formula नहीं करते हैं. और आख नाख कान सब खुला रखते हैं. question बनाते चाहिए. third question देखिए. If three taps are opened together, a tank is filled in 12 hours. One of the taps can fill it in 10 hours and another in 15 hours. How does the third tap work? देखिए formula लागू तो होगा. लेकिन sign changed है. और अब sign change होने पर formula का इस्तेमाल करने में दिक्कत होती है. यही बात तो मैं कह रहा था कि आँख नाख कान खुल के रखिए. जबरदस्ती का formula नहीं. जब तक मदद करना था किये, नहीं करना है. J, don't disturb. कैसे बनाएंगे? अगर minutes में rate दिया है तो एक-एक minute में हिसाब कर लेंगे. आउस में दिया हो है तो one-one minute में हिसाब कर लेंगे. फिल, फिल का मतलब प्लस, तो इंपटी का मतलब माइनस. आई. If three taps are opened together, a tank is filled in 12 hours. तीनु पाइप काम किया ना? 1st, 2nd, 3rd, and finally it is filled. तो 12 hours में फिल हुआ, तो 1 hour में 1 by 12. फिल हुआ इसले प्लस, अगर इंपटी होता तो माइनस. तीनु पाइप के काम करने से, result अगर खाली होना होता, तो माइनस लिखते हैं. फिल हो रहा है तो प्लस लिखें, ओके. अब तीनु पाइप क्या क्या करते हैं? देखें. One of the taps can fill in 10 hours. फिल, फिल का मतलब? प्लस. Another also fill in 15 hours, ओके. प्लस. And another, another होगे हैं तो two pipes. How does the third tap work? तीसरे tap का बताया नहीं. कि वो fill है कि empty है. तो हम इसको यहां प्लस लिख देते हैं. माल लिजे कि चाहे वो fill करे या empty करे, x आउस में करता हो, तो one by x होगा कि नहीं. और sign इसमें included है. Sign इसके अंदर सामिल है. अगर प्लस हुआ तो प्लस आएगा, मैनस हुआ तो मैनस आएगा. फिल, pipe हुआ, तो x का value प्लस निकलेगा, जो निकलेगा, उसके अधार पर बताएगे, कि third tap करता क्या है. इसको solve कीजिए. solve कैसे करेंगे? बताएगे. मैं करूँ, सुनिए, यह देखिए. मैं फिर से लिखता हूँ, मैं ऐसे करता हूँ. मुझे यह one y x नहीं लिखता. यह दोनों बहाँ भी देंगे. मुझे यह three दिखते हैं. मुझे दिखता है, कि यह 60 हैं. दस शक्त साथ, पंद्रे तो के साथ, बाराः बजे साथ, छे चार दस में, पाच घटा पाच घटा साथ, लेकिन होगा माइनस. बोले, समझ में हाया हाया नहीं. यानी की, यानी की, माइनस 1 बाइ 12, यानी this is west pipe. West pipe और यह 12 आउस में, अकेरे टंकी को खाली कर देगा है. अब आप बोलेंगे साथ हुआ कैसे है? मैं बताता हूँ. 12 आउस अंसा है तो समझ गे? देखिए ऐसे करता हूँ, प्रपै प्रटोश्टिय। समझ गया है ? अब इसका लाइट कुश्टिन फूर्थ कुश्टिन पर्टम टोपिप्स A and B can separately fill in 15 minutes and 10 minutes respectively and a west pipe C can impity of seven liters per minute if all the pipes are opened when the cistern is full it is embeddied in two hours how many liters does the cistern hold लोकि मैं इसको पहले explain करता हूँ question आप मेंसे कई होंगे जो नया देख रहे होंगे किनी किनी को English से डर लगता होगा किनी को Hindi से डर लगता है समों को adjust करना पड़ेगा क्यों कि हमनों को ने English पढ़ना है ने Hindi पढ़ना है हमनों को Mathematics पढ़ना है देखिए टू पाइप के बारे में दिया हुआ है कि 15 minutes और 10 minutes में वो फिल कर सकते हैं अलग-अलग ओके एक उसमें West pipe लगा हुआ है दो तो inlet बताया एक outlet लगा हुआ है और वो 7 liter हर minute में पानी बाहर फिकता है अगर तीनू pipe को खोल दिया जाए एक साथ तो पूरी टंकी दो गंटे में खाली हो जाती है बताये बताये टैंक में कितना पानी था यह सवाल है सवाल को मैं दो भाग में माटता हूं सबसे पहले 7 liter बाहर फिकता है छोड़ी है बाहर फिकता है क्या करता है नहीं मतलब है सबसे पहले यह बताये फस्ट pipe का rate दिया फस्ट का रेट या फ़सट pipe का rate दिया थ़ड़ का नहीं दिया तो क्या करते है तो हड़़़़ पाइप का निगले आगया कि नहीं अब तुरत घुर्ड नम्बर कुछ को नहीं बना है 1 का rate ये 2nd का ये 3rd का rate नहीं मालूम लेकिन वेस्ट पाइफ हमको मालूम या तो मालूम भी नहीं नहीं मालूम और तीनों मिलके 2 आउस में खाली कर देता है ये भी मालूम तो 3rd tip का rate क्या है पहले ये बताइए पहला part ये करता हूँ फिर बात करता हूँ ठीक है देखे फस्ट फिल करता है तो 1 by 15 सेकेंड भी फिल करता है तो प्लस 1 by 10 थर्ड वेस्ट पाइफ है हमने उसको साइन दे दिया कि एक्स मिनट में कर सकता है तो माइनस 1 by x अब एक्स पोजिटिव है जान दीजे और ये two hours है तो one by one twenty minutes होगे नहीं क्योंकि सबी minutes ये fifteen minutes है ये ten minutes है तो two hours है तो one twenty minutes हो जै तीनों मिल करके ये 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 खाली कर देता है इसलिए –1 by twenty देखे Clara इंपटी बनाता है तीनों मिल के जार काम करता ए फिर्स्ट फिल करता है प्लस सेकंड भी फिल करता है तो प्लास थर्ड इंपडी बनाता है वेस्ट पाई फैर तो माइनस और तीनों मिल करके टंकी को खाली कर देते हैं इसलिए माइनस तीनों मिल के भर देते तो होता प्लास अब मुझे बताईए मैंस बाई एक्स उधर गया और माइनस वन बाई 20 इधर तो तो 3 प्लस प्लस हुआ कि नहीं अधर गया उधर क्या होता destac कि इसको फेंटी मिल्टिप्लाइग कीजिए मुझे बटाएगे क्यों राइगे साफ बमनिटेगी साब एदरो गया गिया तो 12 and 8, 20 and 1, 21 by x is equal to 21 by 120 हुआ कि नहीं, यानि की यानि की यानि की ये हुआ कि नहीं, यानि x is equal to 40 by 7 minutes हुआ कि नहीं पहले इसका जवाब देखिए, ठीक है अभी अंसर नहीं लिखता हूँ, ये फरस्ट पार्ट है, फहले बोले ये हुआ कि नहीं, हुआ कि नहीं, ये ध्यान से, थर्ड वाला जो पाइप है, वो अकेले पूरी टंकी को 40 by 7 minutes में खाली कर देगा, यहां तक हम लोग आ गए, अच्छा मुझे ये बताईए, कि ये 40 by 7 है न, अगर ये 42 by 7 हूता, थोड़ी देर के लिए मान लिजे, तो 7 से काट दे देना 6 times में, अब होते 6 minutes म खाली कर देगा, थोड़ी देर के लिए मान लिजे, लिखा हुए 42 by 7, काट दिया, आया 6 minutes, हाँ तो जी, दो ठो तो inlet लगा हुए, टंकी में inlet है, एक outlet है, चली हम दो टंकी से बाहर आके दिखते है, outlet लगा हुआ है, टंकी भरी हुई है, outlet को खोल दे, तो 6 minutes में पूरी टंक खाली हो जाया, चली मिनट लगे, चली में पूरी टंकी खाली, लेकिन बाल्टी लगा के रहें, और देखे एक minute में 7 लिटर पानी बाहर फेग रहा है, चली मिनट में पूरी टंकी खाली हो जा रही है, एक minute में 7 लिटर बाहर में पानी खेग रहा है, और 6 minutes में पूरी टंक स्लिभाइब 37agr तो शुक्समेशल नंबर में की शुट जरूरुरी है अब कही तो ज्क्साल टैंक की करपसिदी क्या है 40 लीटर 40 लीटर अंसर बोले ये चैप्टर अच्छा लगा कि नहीं मैं बार बार कहूंगा कि इस चैप्टर को ठीक से समझने के लिए जो टाइम इन वर्क वाला जितना भी मैंने लोड किया है सब का सब देख चाहिए अगर आपने उन सब को देख लिया तो रती भर परेशानी नहीं होगी इस चैप्टर में ये पहला है ये देखने के भी पहले मैं कहूंगा कि थोड़ा बात मैं इसको देखिएगा पहले एक बात टाइम इन वर्क वाला सीरीज देख लिजी उसके बाद थोड़ा भी प्रब्लम नहीं होगा फिर भी मेरा क्याल है इसमें भी प्रब्लम नहीं हुआ होगा यहां से सुरुवात होती है और यहां से हम लोग आगे बढ़ेंगे All the best